तो गाइस iPhone 15 को मैंने लॉन्च डे पे ही खरीद लिया था। 80,000 के प्राइस पे ये फ़ोन लॉन्च किया गया था इंडिया में। और अब अगर आप इसकी प्राइसिंग चेक करते हो तो आपको ये फ़ोन ईजिली 65 से लेकर 70,000 तक भी मिल जाता है और सेल्स में उससे भी कम इसकी प्राइसिंग हो सकती है। तो क्या आपको अभी ये फ़ोन लेना चाहिए? नहीं। क्या क्या अपग्रेड्स हमें इसमें देखने को मिलते हैं 13 और 14 के कंपैरिजन में, और क्या इस प्राइस रेंज में ये बेस्ट फ़ोन है? तो इन सारे सवालों का जवाब मैं इस वीडियो में देने वाला हूँ। सो लेट्स बिगिन. तो इस फ़ोन पे शिफ्ट होने से पहले मैंने आईफोन 13 और 14 दोनों ही फ़ोन्स को यूज़ किया है। दोनों में कुछ ज़्यादा डिफरेंसेस नहीं थे, ऑलमोस्ट सेम ही फ़ोन थे वो दोनों भी, बट 15 की बात अलग है। सबसे पहला चेंज आपको नोटिस होगा इसके Design में। हालांकि ये दिखने में 13 और 14 जैसा ही दिखता है, बट जैसे आप इसे हाथ में पकड़ोगे आपको पता चल जाएगा कि यहाँ पे क्या-क्या चेंजेस किए गए हैं। पहले तो हमें एक मैट बैक फिनिश देखने को मिलती है जो कि सिर्फ प्रो आईफोन्स में अवेलेबल थी, जिसकी वजह से आप जो पीछे का ग्लास है वो काफ़ी ज़्यादा स्मूथ फिनिशिंग के साथ में आता है। उसी के साथ साइड फ्रेम के एजेस हमें थोड़े से राउंडेड देखने को मिलते हैं, जिसकी वजह से इसकी इन हैंड फीलिंग काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल हो चुकी है। वैसे इस फ़ोन में हमें कोई एक्शन बटन देखने को नहीं मिलता, वो अभी के लिए सिर्फ 15 प्रो सीरीज़ के लिए है। इसमें हमें यूजुअल साइलेंट स्विच देखने को मिलता है, जिससे कि आप एक स्टेप में इस फ़ोन को साइलेंट पे लगा सकते हो। उसी के साथ ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा स्टर्डी है, बहुत ही सॉलिड है और यहाँ पे हमें आई पी सिक्सटी एट की वाटर एंड डस्ट रेजिस्टेंस तो देखने को मिली जाती है। उसी के साथ में वायरलेस Charging का भी सपोर्ट दिया गया है। तो ओवरऑल बेस्ट Design स्मार्टफोन है ये इस प्राइस रेंज में। अगर बात करें डिस्प्ले की तो यहाँ पे भी बड़े अपग्रेड्स देखने को मिल जाते हैं। पहला अपग्रेड है डायनामिक आइलैंड। तो 13 और 14 दोनों में ही हमें नॉच दी गई थी, बट इस बार फाइनली बेस आईफोन मॉडल्स में भी हमें डायनामिक आइलैंड का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, जिसके साथ आप इंटरैक्ट भी कर सकते हो। तो ये एक काफ़ी कूल फीचर है iPhone 15 का। उसी के साथ में अगर बात करें सेकंड अपग्रेड की तो वो है ब्राइटनेस। यहाँ पर हमें मैक्सिमम 2000 निट्स की पीक ब्राइटनेस देखने को मिलती है, जो कि इसे काफ़ी ज़्यादा ब्राइट बना देता है आउटडोर यूज़ के लिए। जब भी मैं 13 या फिर 14 को बाहर यूज़ करता था, स्पेशली सनी डे पे, वहाँ पे मुझे काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होती थी क्योंकि ब्राइटनेस इनफ नहीं थी। तो 15 में अब ये इशू सॉल्व हो चुका है। ब्राइटनेस यहाँ पे काफ़ी अच्छी हमें देखने को मिलती है और आउटडोर यूज़ के लिए भी ये फ़ोन बहुत ही परफेक्ट है। अब बात करें ओवरऑल Display Quality की तो यहाँ पे कुछ ज़्यादा चेंजेस नहीं है। यहाँ पे वही सेम हमें ओलेड पैनल देखने को मिलता है, काफ़ी वेल ट्यून्ड कलर्स देखने को मिलते हैं हमें और एच डी आर कंटेंट भी आप अच्छे से इस फ़ोन पे चला सकते हो। डिस्प्ले में बस एक ही कॉन है और वो है इसका 60 hertz refresh rate. Day to day use में अगर आप ऑलरेडी एक 60 हर्ट्स वाला फ़ोन चला रहे हो और इस पर स्विच करते हो तो आपको तो कोई इशू फेस नहीं होने वाला। ये सिर्फ उन लोगों को इम्पैक्ट करेगा जो कि पहले से ही 120 हर्ट्स वाला फ़ोन चला रहे हैं, स्पेशली एंड्रॉयड फ़ोन्स, और उन्होंने डिसाइड किया है कि iPhone 15 पे उन्हें स्विच करना है, तो उनको ये थोड़ी सी दिक्कत दे सकता है। बट ओवरऑल अगर मैं कहूँ तो 60 हर्ट्स बहुत बड़ी प्रॉब्लम नहीं है कि iOS के एनिमेशंस काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है, यहाँ पे आपको कोई लैग्स देखने को नहीं मिलते और एक दो हफ्ता इस फ़ोन को चलाने के बाद आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी 60 हर्ट्स रिफ्रेश रेट के साथ में। तो ओवरऑल डिस्प्ले और Design में एक अच्छा अपग्रेड है 13 और 14 के कंपैरिजन में। अब बात करें परफॉर्मेंस में तो इस फ़ोन में हमें देखने को मिलता है एप्पल का ए सिक्सटीन बायोनिक चिपसेट, जो कि 14 प्रो सीरीज़ में यूज़ किया गया था। ये काफ़ी पावरफुल और पावर एफिशिएंट चिपसेट है। डे टू डे यूज़ में तो आपको कोई भी इशूज़ देखने को नहीं मिलते। गेमिंग के मामले में आप कोई भी गेम्स इस फ़ोन पे खेल सकते हो बहुत ही ईजिली, बिना किसी लैग और स्टेटस के। आपको यहाँ पे कांस्टेंट 60 एफ पी एस का गेम प्ले देखने को मिल जाता है। तो बहुत सारे गेम्स में अब 90 और 120 एफ पी एस का सपोर्ट आ चुका है, बट अनफॉर्चुनेटली इस फ़ोन में 60 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट होने के कारण यहाँ पे सिर्फ आप 60 एफ पी एस तक की मैक्सिमम गेमिंग कर सकते हो। 90 या फिर 120 एफ पी एस की सेटिंग आपको इस फ़ोन में देखने को नहीं मिलती।
और एक इशू ये है कि सारे आईफोन्स में जैसे ही आप बहुत देर तक गेमिंग करते हो फ़ोन जो है वो हीट होना शुरू हो जाता है, क्योंकि यहाँ पे कोई हमें एक्स्ट्रा कूलिंग सिस्टम देखने को नहीं मिलता। और जैसे ही ये फ़ोन हीट होता है यहाँ पे जो इसकी ब्राइटनेस है वो काफ़ी ज़्यादा डिम हो जाती है। तो इसमें थोड़ा सा आपको इशू मिल सकता है गेमिंग के मामले में। अगर आप बहुत ज़्यादा देर तक गेमिंग कर रहे हो तो यहाँ पे आपको ब्राइटनेस रिलेटेड थोड़ा सा इशू हो सकता है और हीट भी ये फ़ोन जल्दी कर जाता है अगर आप ज़्यादा इंटेंसिव टास्क इस पर कर लेते हो तो। हालांकि अगर आप नॉर्मल गेमिंग कर रहे हो तो यहाँ पे आपको इतना ज़्यादा कुछ इशू देखने को नहीं मिलेगा। इस स्पीकर क्वालिटी इस फ़ोन की बहुत ही ज़बरदस्त है। ऐसा लगता है कि आप एक मिनी ब्लूटूथ स्पीकर ही चला रहे हो। बहुत ही लाउड स्टीरियो साउंड आपको देखने को मिल जाता है टॉप और बॉटम वाले स्पीकर से। उसी के साथ में Haptics की क्वालिटी टॉप नॉच है। यहाँ पे हर जगह पे आपको Haptics नोटिस हो जाएंगे। टाइपिंग एक्सपीरियंस काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है इस फ़ोन पे। वैसे नेटवर्क और कनेक्टिविटी में मुझे अभी तक तो कोई इशू फेस नहीं हुआ, क्योंकि जहाँ पे मैं रहता हूँ यहाँ पे कांस्टेंट फाइव जी सपोर्ट मिलता है। वाईफाई की स्पीड्स भी बहुत ही अच्छी है, वाईफाई रिसेप्शन भी बहुत ही अच्छी है। हाँ बस बट एक चीज़ यहाँ पे हमें देखने को नहीं मिलती और वो है ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग का सपोर्ट। ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग में नहीं बल्कि कॉल रिकॉर्डिंग का ही सपोर्ट देखने को नहीं मिलता। तो ओवरऑल यहाँ पे अगर आपके लिए कॉल रिकॉर्डिंग काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अगर आप बहुत ज़्यादा कॉल्स रिकॉर्ड करते हो तो ये चीज़ आईफोन में तो पॉसिबल नहीं है। अब आते हैं कैमराज़ की तरफ, तो यहाँ पे भी बहुत बड़े अपग्रेड्स किए गए हैं। पहले तो यहाँ पे प्राइमरी कैमरा आप 48 मेगापिक्सल्स का हमें देखने को मिल जाता है। उसी के साथ में है 12 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस, फ्रंट में हमें 12 मेगापिक्सल की सेल्फी दी गई है। तो ना कि सिर्फ यहाँ पे मेन कैमरा का रेजोल्यूशन बढ़ाया गया है, यहाँ पे प्रोसेसिंग को भी अब बहुत ज़्यादा इंप्रूव कर दिया गया है। iPhone 15 सीरीज़ के साथ में एप्पल ने इंट्रोड्यूस किया है स्मार्ट एच डी आर फाइव, जिसकी मदद से डायनामिक रेंज अब काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हो चुकी है। उसी के साथ में यहाँ पे हमें पोर्ट्रेट में टू एक्स मोड भी देखने को मिलता है, जो कि पहले सिर्फ प्रो मॉडल्स में अवेलेबल था। तो यहाँ पे आप इस फोन से टू एक्स मोड में पोर्ट्रेट्स भी खींच सकते हो, जो कि दिखने में काफ़ी अच्छे लगते हैं। ये रहे कुछ इमेज सैंपल्स जो कि इसी फ़ोन से खींचे गए हैं। आप यहाँ पे देख सकते हो ओवरऑल इमेज क्वालिटी अब काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हो चुकी है 13 और 14 के कंपैरिजन में, चाहे वो डायनामिक रेंज हो, कलर्स हो, शार्पनेस हो। बेस मॉडल होने के बाद भी कैमरा इसका बहुत ही ज़्यादा बढ़िया हो चुका है। स्पेशली अगर आप टेलीफोटो लेंस और मैक्रो लेंस को अगर छोड़ दो तो ये 14 प्रो के कैमरा से भी आप बेटर है, क्योंकि यहाँ पे प्रोसेसिंग बहुत ही अच्छी हो चुकी है और इमेज क्वालिटी जो है ओवरऑल 14 प्रो से भी अच्छी आ जाती है। उसी के साथ में जो लेंस फ्लेयर है वो भी यहाँ पे काफ़ी हद तक रिड्यूस कर चुका है। तो यहाँ पे नाइट टाइम में आपको ज़्यादा रिफ्लेक्शंस देखने को नहीं मिलती जैसे ही आप किसी लाइट सोर्स की इमेज कैप्चर करते हो। वीडियो क्वालिटी के मामले में तो आईफोन हमेशा से किंग रहा है और वीडियो क्वालिटी यहाँ पे इस फ़ोन में भी काफ़ी ज़बरदस्त हमें देखने को मिलती है। स्पेशली अगर आप व्लॉगिंग या फिर यूट्यूब चैनल की वीडियोज़ रिकॉर्ड करना चाहते हो, स्पेशली कंटेंट क्रिएशन, अगर आपको शॉर्ट्स रिकॉर्ड करनी हो या फिर किसी भी तरह का कंटेंट अगर आपको अपने स्मार्टफोन से रिकॉर्ड करना है तो आईफोन की वीडियो क्वालिटी बेस्ट है और आप इस फ़ोन को आग बंद करके ले सकते हो वीडियो क्वालिटी के मामले में। कुछ कॉन्स की अगर बात करें कैमरास की तो यहाँ पे टेलीफोटो लेंस तो नहीं है, तो यहाँ पे डिजिटल टू एक्स जूम ही हमें देखने को मिलती है, जो कि इतनी खास नहीं है ऑप्टिकल जूम के कंपैरिजन में। उसी के साथ में यहाँ पे मैक्स हमें टेन एक्स तक का ही जूम देखने को मिलता है। बात यह है कि आप में से बहुत सारे लोग कमेंट्स में मुझे बोलोगे कि टेन एक्स जूम इनफ है भाई, हमें ज़्यादा जूम नहीं करनी, बट फिर भी कभी कभार ऐसी सिचुएशंस आ जाती है जिनमें लॉन्ग रेंज जूम यूजफुल हो सकता है। तो ये तो अभी इस फ़ोन के कैमरा से पॉसिबल नहीं है, मैक्सिमम हमें सिर्फ टेन एक्स का सपोर्ट दिया गया है। वैसे इसी के प्राइस रेंज में एंड्रॉइड फ़ोन्स की अगर बात करें तो हमें मैक्सिमम थर्टी, सिक्सटी यहाँ तक कि वन ट्वेंटी एक्स तक का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है। हालांकि उनकी क्वालिटी बहुत ज़्यादा बढ़िया तो नहीं है, बट एटलीस्ट उनमें सपोर्ट दिया गया है।
वैसे इन दो चीज़ों को अगर आप इग्नोर कर दो तो iPhone 15 का camera one of the best है इस सेगमेंट में, स्पेशली सोशल मीडिया ऐप्स के लिए और वीडियो क्वालिटी के लिए तो आईफोन ही बेस्ट है अभी के लिए। अब बात करें Battery और Charging की तो यहाँ पे कुछ ज़्यादा अपग्रेड्स नहीं है 14 के कंपैरिजन में। Battery लाइफ मुझे पाँच से छः घंटा स्क्रीन ऑन टाइम देखने को मिल जाता है हैवी यूज़ पे, और ईजिली आपको सात से आठ घंटा स्क्रीन ऑन टाइम देखने को मिल जाएगा अगर आप इसे नॉर्मल यूज़ करते हो तो। Charging एज यूजुअल हमें बहुत स्लो देखने को मिल जाती है, जिसके साथ भी आप यूज़ टू हो जाओगे। अगर आपने 100 वॉट 120 वॉट ऐसी Charging टेक्नोलॉजी नहीं यूज़ की तो आपको इस मामले में भी कोई इशू देखने को नहीं मिलता। तो Battery और Charging अच्छी है यहाँ पे, हालांकि थोड़ी सी Battery लाइफ बेटर हो सकती थी मुझे लगता है। स्पेशली अगर आपको बेस्ट Battery लाइफ चाहिए तो मैं सजेस्ट करूँगा कि आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रा स्पेंड करना चाहिए और 15 प्लस के लिए जाना चाहिए। 15 प्लस की Battery बहुत ज़्यादा बेटर है 15 के कंपैरिजन में। से iPhone 15 सीरीज़ में फाइनली एप्पल ने टाइप सी पोर्ट को इंक्लूड कर दिया है, तो अगर आपके पास एंड्रॉयड वाली Charging केबल हो तो उसे भी आप यूज़ कर सकते हो अपने आईफोन को चार्ज करने के लिए। तो इस फ़ोन को चार्ज करने के लिए अलग से आपको लाइटनिंग केबल यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। अब बात करें Software की तो यहाँ पे हमें out of the box iOS 17 देखने को मिलता है। वैसे इनिशियल डेज़ में जब मैंने इस फ़ोन को ख़रीदा था कुछ बग्स मुझे नोटिस हुए थे और हीट भी ये फ़ोन काफ़ी जल्दी करता था उस टाइम पे, बट अब वो सारी इश्यूज जो है वो फिक्स हो चुके हैं। Software अपडेट के थ्रू यहाँ पे ओवरऑल एक्सपीरियंस जो है वो Software का अब काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हो चुका है और अगले छः सात साल तक भी इस फ़ोन को अपडेट मिलने वाले हैं, जो कि एक अच्छी बात है। तो लॉन्ग टर्म के लिए Software वाइज ये काफ़ी अच्छा फ़ोन है। स्पेशली iOS से अगर आप यूज़ टू हो, आपको iOS पसंद है तो आपको इस फ़ोन के साथ में कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली। अगर आप एंड्रॉयड से स्विच कर रहे हो तो डेफिनेटली स्टार्टिंग में आपको थोड़ी सी रेस्ट्रिक्शंस फील होगी, यहाँ पे कुछ कुछ चीज़ें थोड़ी सी मुश्किल है आईफोन में करने के लिए, बट जैसे ही आप एक बार इसे यूज़ टू हो जाओगे आपको यहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी इस Software के साथ में। तो Software यहाँ पे टॉप क्लास हमें देखने को मिलता है। बात करें Conclusion की तो नो डाउट अभी तक का सबसे बिगेस्ट अपग्रेड है ये बेस आईफोन मॉडल के लिए। यहाँ पे Design में चेंजेस किए गए हैं, कैमराज में बहुत बड़ी इंप्रूवमेंट है, टाइप सी पोर्ट हमें देखने को मिल जाता है और डायनामिक आइलैंड भी दिया गया है। तो ये सारी चीज़ें इसे एक बहुत ही अच्छा अपग्रेड बना देती है 13 और 14 के कंपैरिजन में। इसमें आपको कोई कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए। अगर आपका बजट अलाउ करता है तो आप ज़रूर से iPhone 15 को ही चूज़ कीजिएगा, क्योंकि एज एन ओवरऑल पैकेज ये काफ़ी बढ़िया फ़ोन है इस प्राइस रेंज में। तो बस आज की वीडियो के इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। और अगर आप एक iPhone 15 यूज़र हो या फिर iPhone 15 लेने की सोच रहे हो तो अपने जो भी थॉट्स है इस फ़ोन से रिलेटेड मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बता दीजिएगा। तो मिलता है आपसे अगले वीडियो में किसी और नए अनबॉक्सिंग, रिव्यू या फिर टेक न्यूज़ के साथ में। तब तक के लिए बाय बाय।